उत्तर प्रदेश में लंबे समय से योगी आदित्यनाथ को हिंदुत्ववादी छवि का फायर ब्रांड नेता माना जाता है। योगी आदित्यनाथ अयोध्या के रामलला मंदिर में पूजा करने के लिए जाने वाले प्रदेश के दूसरे मुख्यमंत्री होंगे, जो यहां उन्नीस सौ बयानवे में बाबरी विध्वंस के बाद ऐसा करने के लिए पहुंचेंगे। छह दिसंबर उन्नीस सौ बयानवे को जब बाबरी मस्जिद गिराई गई थी तो राजनाथ सिंह पहले मुख्यमंत्री थे जो यहाँ दो हज़ार दो में पूजा अर्चना करने के लिए पहुंचे थे। लेकिन इसके बाद से पिछले पंद्रह साल के इतिहास में कोई भी प्रदेश का मुख्यमंत्री यहां पूजा करने के लिए नहीं आया। योगी आदित्यनाथ फैजाबाद अयोध्या के क्षेत्र में हुए विकास कार्यों का जायजा लेने के लिए इकतीस मई को यहां पर पहुंच रहे हैं। इस दौरे पर वह यहां के महंत नृत्य गोपाल दास के जन्मोत्सव में भी शामिल होंगे, जो कि राम जन्मभूमि न्यास के अध्यक्ष भी हैं। ऐसे में योगी आदित्यनाथ का दौरा राम मंदिर के लिहाज से काफी अहम होने वाला है। मुख्यमंत्री अयोध्या में तकरीबन आठ घंटे रुकेंगे। वह सीधे हनुमानगढ़ी जाएंगे और यहाँ पूजा अर्चना करेंगे। माना जा रहा है कि वह सरजू घाट भी जाएंगे और यहाँ तीर्थ यात्रियों के लिए किए गए इंतजाम का मुआयना करेंगे। महंत नृत्य गोपाल के जन्मोत्सव में शामिल होने से पहले मुख्यमंत्री एक बैठक में हिस्सा लेंगे, जिसमें अयोध्या फैजाबाद के विकास के लिए चल रही योजनाओं की समीक्षा की जाएगी। हालांकि अयोध्या में रामलला की पूजा अर्चना के लिए योगी आदित्यनाथ के जाने पर किसी भी अधिकारी ने कोई बयान नहीं दिया है, लेकिन मुख्यमंत्री के करीबी लोगों का कहना है कि मुख्यमंत्री मंदिर का दौरा जरूर करेंगे। ऐसे में अगर योगी आदित्यनाथ यहाँ जाते हैं तो ऐसा करने वाले वह सिर्फ ना दूसरे मुख्यमंत्री होंगे, बल्कि अपनी हिंदुत्ववादी छवि को एक बार फिर से मजबूत करते दिखेंगे। अयोध्या का विवाद अभी भी कोर्ट में है, लेकिन प्रदेश में योगी सरकार आने के बाद से तमाम हिंदू संगठन राम मंदिर के निर्माण के लिए दबाव बनाने में लगे हुए हैं।